Okay guys, okay, so cheapest flights within K stops. Okay, so इसमें क्या दे रखा है हमको, एक टू डी एरे दे रखा है, टू डी एरे दे रखा है जिसके पास तीन कॉलम्स है ना, तीन कॉलम्स है। फर्स्ट कॉलम बता रहा है कि यहां से अगर हम फ्लाइट शुरू करें और यहां पे खत्म करें तो इतना अमाउंट ऑफ मनी हमको देना पड़ेगा, है ना, इतना कॉस्ट हमको देना पड़ेगा, है ना। जीरो वन को तुम मान लो सिटी जीरो सिटी वन, ठीक है। इसका भी मैं graph बनाऊंगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा। तो ये क्या है, यहां से अगर स्टार्ट करें, यहां पे ये क्या है, यहां पे अगर खत्म करें तो ये कॉस्ट लगेगी, ठीक है। कुछ ऐसा हमें दे रखा है डाटा, थोड़ा अलग तरीके से हमको दे रखा है, ना ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स है ना ये एडजेसेंसी लिस्ट है, ठीक है। चलो तो मैं, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, ये स्टार्टिंग है, ये एंड, अगर यहां से स्टार्ट करा और यहां से एंड करा तो ये कॉस्ट लगेगी। तो इसका graph कैसे बनेगा मैं आपको दिखाता हूं। ओके गाइस, सो देखो कुछ ऐसा graph बनेगा, है ना। जीरो वन के बीच में, जीरो वन के बीच में एज है और उसकी कॉस्ट क्या है फोर, है ना। जीरो फोर के बीच में एज है, उसकी कॉस्ट है one. Zero two, two three के बीच में एज है, उसकी कॉस्ट है टू। वन थ्री के बीच में एज है, है ना, वन का है हमारा, वन ये रहा, वन और थ्री के बीच में एज है, उसकी कॉस्ट है फाइव। ऐसे करके हमने graph बना लेना है। अच्छा, इसमें फिर हमको ना एक सोर्स नोड दे रखी होगी, एक सोर्स नोड दे रखी होगी, एक डेस्टिनेशन नोड दे रखी होगी। तो हमें बताना है इस सोर्स नोड से इस डेस्टिनेशन नोड पे जाने में तुम्हें कितना मैक्सिमम, कितना मिनिमम कॉस्ट लगेगा। और आपको एक चीज गिवन है कि आप मैक्सिमम अप टू जो है दो स्टॉप ले सकते हो, ना। हो सकता है आप एक भी स्टॉप ना लो, डायरेक्ट चले जाओ, या आप मैक्सिमम दो स्टॉप ले सकते हो, दो से ज्यादा नहीं ले सकते। और आपको मिनिमम कॉस्ट बतानी है इस, इस, इस नोड से इस नोड तक पहुंचने की, ठीक है। तो, तो ठीक है, तो मिनिमम कॉस्ट बतानी है। कुछ कुछ dijkstra algorithm जैसा है, बस इसमें एक चीज एक्स्ट्रा दे दी है कि आपको ये चीज दे दी कि आपको इतने, इतनी कॉस्ट जो है पे करनी है ना, सॉरी इतने मैक्सिमम स्टॉप्स लेने हैं। हाँ, हो सकता है एक भी ना लो, पर मैक्सिमम दो ले सकते हो, पर अब मेरे को आप मिनिमम कॉस्ट ला के बता दो, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया हमको, क्वेश्चन समझ में आ गया। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करते हैं ना, एडजेसेंसी लिस्ट बना लेते हैं इसकी, सो that हम इसको BFS से अपने या dijkstra algorithm कह लो तुम, या BFS ही कह लो अभी के लिए, आ, कर पाए। तो ठीक है, मैं लिस्ट भी नहीं, कुछ अलग तरीके की लिस्ट बना लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखा रहूंगा कि अगर ये स्टार्टिंग है तो इस स्टार्टिंग से मैं किस किस नोड्स पे जा सकता हूँ। जैसे कि हमारा एडजेसेंसी लिस्ट में होता था, ये जीरो मतलब नोड नंबर जीरो किस किस उससे जा सकते थे, यहाँ पे लिखी भी रहती थी वो, है ना। वन वाली नोड कहाँ कहाँ से आ सकती थी, मैं हैश मैप से बना लेता हूँ, एक ही बात है, आप उससे बनाना चाहो तो उससे बना लेना। तो देखो जीरो वाली, जीरो वाली नोड से हम जा सकते हैं नोड नंबर वन पे with how much cost, with four unit of cost, ठीक है। तो ये इसका की जो है वो इंटीजर है, और वैल्यू जो है वैल्यू जो है लिस्ट है ऑफ़ एरे टाइप ठीक है? लिस्ट है of array type list of array type ठीक है? इसमें हम क्या स्टोर कर रहे होंगे कि मैं ज़ीरो से वन पे जा सकता हूँ विथ फोर कॉस्ट ठीक है? उसके बाद देखो मैं ज़ीरो से फोर भी जा सकता हूँ with one one amount of cost zero से फोर जा सकता हूँ with one amount of cost उसके बाद मैं टू से थ्री जा सकता हूँ, मैं टू से थ्री जा सकता हूँ, है ना? कितने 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 अमाउंट ऑफ़ कॉस्ट में? टू अमाउंट ऑफ़ कॉस्ट में। उसके बाद मैं वन से थ्री जा सकता हूँ with five amount of cost तो वन से मैं एडजेंसी लिस्ट ही है ये, एक तरह से। वन से थ्री जा सकता हूँ with how much five amount of cost zero से मैं टू जा सकता हूँ with two amount of cost एक काम करता हूँ, उसको थोड़ा सा इधर कर लेता हूँ। ओके सो ज़ीरो से टू जा सकता हूँ मैं with two amount of cost ठीक है तो ये एक टाइप से हमने एडजेसेंसी लिस्ट टाइप बना ली अपनी। अब देखो, इसका यूज़ करके हम देखो कैसे इसको सॉल्व करेंगे, है ना? इसका यूज़ करके कैसे सॉल्व करेंगे, हमको यहाँ से स्टार्ट करना है। ये हमारा स्टार्टिंग वर्टेक्स है, ये हमारा एंड वर्टेक्स है। यहाँ से हमें जाना है with maximum K steps with maximum K steps and minimum cost जो मिनिमम कॉस्ट होगी वो रिटर्न करनी है। अगर हम यहाँ पे नहीं जा सकते इन स्टेप्स में तो हमें रिटर्न करना है माइनस वन ठीक है? अगर नहीं जा सकते इन this in this steps बहुत आसान है, बहुत आसान है ना? देखो कैसे हम इसको BFS से सॉल्व करेंगे। इस graph को नीचे ले आते हैं, फिर अच्छे से क्लियर से, अच्छे तरीके से इसको फिर सॉल्व करते हैं। ओके सो हमको मिनिमम अमाउंट ऑफ़ कॉस्ट चाहिए ना, मिनिमम अमाउंट ऑफ़ कॉस्ट तो अब की बार ना, अब की बार एक काम करेंगे, मिनिमम चाहिए ना तो हम एक काम करेंगे, प्रायोरिटी क्यू यूज़ कर लेंगे इंस्टेड ऑफ़ सिंपल क्यू, है ना? और कॉस्ट के बेसिस पे, कॉस्ट के बेसिस पे उसको सॉर्ट कर देंगे, ठीक है? तो ये हमारी प्रायोरिटी क्यू है ना, मिन प्रायोरिटी क्यू है, मिन प्रायोरिटी क्यू है। देखो हम कैसे कर रहे होंगे, कैसे कर रहे होंगे हम, ये ये हमारा स्टार्टिंग वर्टेक्स है, अगर ये हमारा स्टार्टिंग वर्टेक्स है तो हमें स्टार्ट, अब क्या एक ऑब्जेक्ट बनाएँगे, ऑब्जेक्ट या फिर एरे ले लो, ऑब्जेक्ट बनाना ऑब्जेक्ट बना लो, कुछ भी बनाना बना लो। तो उसमें हम क्या रख रहे होंगे, क्या रख रहे होंगे उसमें, लेट सपोज करो मैंने अरे बना लिया, आप ऑब्जेक्ट बनाना चाहो पेयर या मतलब पेयर तो नहीं, एक ऑब्जेक्ट बनाना चाहो तो वो बना लेना। तो इसमें हम बेसिकली क्या रख रहे होंगे, करंटली हम किस नोड पे हैं, अभी इनिशियली हम इस नोड पे हैं, तो जीरो है ना। इस तक पहुँचने में मुझे कितना अमाउंट ऑफ कॉस्ट लगेगा, dijkstra algorithm अगर आती होगी आपको साइंस वन में आ रहा होगा, और नहीं भी आती होगी तो इस वीडियो को देखते रहो, आ जाएगा समझ में। तो यार मैं जीरो पे हूं, मेरे को जीरो से जीरो पे पहुँचने में कितना लगेगा, जीरो है ना, ठीक है। और मेरे पास कितने स्टेप्स हैं, टू स्टेप्स हैं अभी, है ना, टू स्टेप्स हैं। वही हम BFS लगाएँगे ना, तो पहले अभी यहाँ पे होंगे, फिर उसके बाद ऐसे ऐसे मूव करेंगे, सेकंड यूनिट ऑफ टाइम में यहाँ चले जाएँगे, थर्ड में यहाँ चले जाएँगे ना, ऐसे मूव करते हैं ना BFS में।
चलो तो ठीक है, हमने यहाँ पे लिख दिया जीरो। उसके बाद कितने हैं हमारे पास अभी? टू। तो मैंने क्या बोला, यहाँ पे हम लिखेंगे करंट, है ना, उसके बाद यहाँ पे कॉस्ट, मतलब सोर्स से इस नोड, मतलब करंट नोड अभी हम किस नोड पे हैं, कॉस्ट सोर्स नोड से उस नोड पे पहुँचने की कॉस्ट, अभी सोर्स भी यही है और ये भी यही है, तो कॉस्ट तो जीरो ही होगी। और हमारा ये आ, क्या के कि कितने स्टेप्स या कितने स्टॉप्स हैं यहाँ से हमारे पास, है ना। ओके सो ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे है ना, तो इसका इसका क्या बना के डाल देंगे, इसका आ, ये बना के डाल देंगे, इंफॉर्मेशन डाल देंगे कि अभी हम करंट नोड पे हैं, तो करंट नोड पे है हम डेट is zero, और कॉस्ट है उसकी वहां पे पहुंचने की जीरो, और अभी हमारे पास टू स्टेप्स हैं, अभी हमारे पास टू स्टेप्स हैं, ठीक है, बहुत सही है। आ, अब इसको निकालेंगे, अब इसको निकालेंगे यहां से बाहर, इसको निकाला, ठीक है, इसको निकाल लिया। अब इस पे आ गए, अब इससे इसके सारे एडजेसेंट देख रहे हैं, इसके सारे एडजेसेंट देख रहे हैं ना, इसके सारे एडजेसेंट कहाँ मिल जाएंगे हमको, यहाँ पे मिल जाएंगे ना। ये जो हमने अपनी एडजेसेंसी लिस्ट टाइप की बना ली, आप एडजेसेंसी लिस्ट बना लो उसको, वरना ऐसे बना लो, हैश मैप से बना लो, एक ही बात है, मैंने ऐसे बना ली। अच्छा, तो अब मैं जाके देखूंगा ये करंट नोड कौन सी है मेरी, जीरो, जीरो पे जाके देखूंगा, है ना, जीरो मेरे इसमें पड़ी हुई है, यस मेरे इसमें पड़ी हुई है। तो जीरो के कौन कौन से हैं, वन फोर, फोर वन और टू फोर, है ना। इनिशियली मैं मान लूंगा कि यहां से बाकी सब जगह पहुंचने की कॉस्ट जो है प्लस इन्फिनिटी है, और मैं कहीं भी जाऊं प्लस इन्फिनिटी है, है ना, that is infinite है। मैं सिर्फ मिनिमम कॉस्ट इसकी निकालूंगा यहां तक पहुंचने की, है ना। फॉर एग्जाम्पल देखो, मैंने यहां से यहां पहुंचने की अभी प्लस इन्फिनिटी मांग ली, इस रास्ते से जाऊंगा तो मेरे को चार मिलेंगे, चार देने पड़ेंगे, चार रुपए, और इस रास्ते से जाऊंगा तो नौ रुपए देने पड़ेंगे, है ना। तो अभी मैंने इनिशियली प्लस इन्फिनिटी मान ली, तो ठीक है। तो zero zero two, zero zero two that is इस वाले नोड पे हूं मैं, इस वाले नोड के एडजेसेंट कौन सा है, पहले मेरे को मिला इसका एडजेसेंट वन, है ना, यहाँ पे पड़ा हुआ है वन, और यहाँ पे वन पे जाने की कॉस्ट तो वन। तो ठीक है, मैं क्या कहूंगा कि अभी मैंने मान रखा है कि प्लस इन्फिनिटी है, तो प्लस इन्फिनिटी से तो बढ़िया है भाई, यहां तक जीरो, यहां कॉस्ट पड़ी है जीरो, प्लस तेरे पे जाने की कॉस्ट अगर मैं डायरेक्ट एज से जाऊं फोर, तो ये फोर आ रही है, तो इससे बढ़िया मैं प्लस इन्फिनिटी से बढ़िया कि यहां से ऐसे आ जाऊं, तो यानी मुझे एक पाथ मिल गया, तो मुझे एक पाथ मिल गया, तो फिर मैं क्या करूंगा, क्या करूंगा, ये यहां पे इसका बना के डाल दूंगा, है ना। कहां पे मैं जा सकता हूं, वन नोड नंबर वन पे जा सकता हूं with how much cost, four cost, और मैंने अगर इस पे चले गया तो मैं एक स्टॉप ले चुका हूं, एक स्टॉप ले चुका हूं, तो एक से डिक्रीमेंट कर दूंगा मेरे अपना ये, तो ये स्टॉप्स आ गए। ठीक है, बहुत सही है, धीरे धीरे समझ में आएगा। इसके बाद देखो, इसके बाद देखो, इसके बाद मैं गया फोर पे, आई I mean mean, हाँ नोड नंबर फोर से पे भी जा सकता हूँ। तो अगर मैं नोड नंबर फोर पे गया तो मेरे को कितनी कॉस्ट देनी पड़ेगी, यहाँ तक मैं जीरो पे आया, उसके बाद मुझे वन देनी पड़ेगी, तो one plus zero is one, और यहाँ पे मैंने इनफाइनाइट अज्यूम कर रखा है तो मुझे एक रास्ता मिल गया जो इससे कम है, तो डेट is one. और किस पे जा सकता हूँ मैं, नोड नंबर फोर पे जा सकता हूँ with spending one unit of amount, ठीक है। और उसके बाद भी मैंने अगर इस पे भी गया तो भी मैं कितना आ, एक स्टेप ले चुका हूँ तो इसको एक से डिक्रीमेंट कर दूंगा, ठीक है। तो मैं इसको भी उठा के अपनी प्रायोरिटी क्यू में डाल दूंगा, है ना। इसको छोटा कर देते हैं, छोटा कर देते हैं इसको। ओके गाइस, सो ये डाल दिया। उसके बाद मैं कहाँ जा सकता हूँ, मैं टू पे भी जा सकता हूँ, मैं इस पे भी जा सकता हूँ। तो मैं टू पे जा सकता हूँ by zero plus two, zero plus two that is ये वाली कॉस्ट। तो two amount of money spend करके मैं टू पे जा सकता हूँ, और प्लस इन्फिनिटी मैंने अज्यूम कर रखा था तो इससे बेटर है। तो आ, मैं टू पे चले गया by spending two amount of cost, और अब मेरे पास एक ही स्टेप रह गया क्योंकि एक से मैंने डिक्रीमेंट कर दिया इसको, ठीक है। इसको भी उठा के मैंने अपनी प्रायोरिटी क्यू में डाल दिया अभी के लिए। अच्छा, तो अब मैंने इसके सारे एडजेसेंट नोड देख ली, तो इसका काम हो गया खत्म, इसका काम हो गया खत्म। अब देखो हमें मिनिमम कॉस्ट चाहिए ना, तो मैं पता है किसके बेस पे अपना, अब देखो ये प्रायोरिटी क्यू क्या है, प्रायोरिटी क्यू में मिन प्रायोरिटी क्या है, मिनिमम सबसे पहले रखेंगे, पर अभी तो ये एरे है तो हमें बताना पड़ेगा कि हम भाई किसके बेसिस पे रखेंगे। क्या एड्रेस के बेस पे सॉर्ट करें, एड्रेस के बेस पे तो ऑफकोर्स नहीं करेंगे। क्या हम करंट करंट नोड के बेस पे सॉर्ट करें, क्या हम स्टेप्स के बेस पे सॉर्ट करें, क्या हम कॉस्ट के बेस पे सॉर्ट करें। हमको मिनिमम कॉस्ट चाहिए ना, मिनिमम कॉस्ट, तो हम कॉस्ट के बेसिस पे सॉर्ट करेंगे इसको। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगा कंपैरेटर इंटरफेस करके कैसे करते हैं ये। बेसिकली हमें हर ऑब्जेक्ट का, हर दो ऑब्जेक्ट के बीच में ये वाली चीज कंपेयर करनी पड़ेगी। कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स होंगे उनमें ये वाली और ये वाली चीज कंपेयर करनी पड़ेगी, जिसका ये मिनिमम होगा उसको पहले रखेगा प्रायोरिटी क्यू हमारा, है ना। तो जब ये अगर हमने इसको कॉस्ट के बेस पे सॉर्ट कराया तो इनकी शफलिंग पता है कुछ किस तरह से हुई रखी होगी। सबसे आगे रखा हुआ होगा ये, है ना, उसके बाद रखा हुआ होगा हमारा ये, आ, या ये, ठीक है, उसके बाद then ये। अब देखो यहां या इन तीनों नोड्स पे हमने पहुंच लिया तो एक स्टॉप ले लिया, तो अब हमारे पास एक ही स्टॉप रह गया है, है ना, दो की जगह एक स्टॉप रह गया है। और अभी तक हम यहां पे भी पहुंच चुके हैं, यहां पे भी आ सकते हैं, यहां पे भी आ सकते हैं, यहां भी आ सकते हैं, पर डेस्टिनेशन तो हमारी ही है। तो अभी तक हम अपने डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचे हैं, है ना। अच्छा, अब यहाँ पे ये प्लस इन्फिनिटी नहीं है, यहाँ पे प्लस इन्फिनिटी नहीं है, इनकी जगह इनके कॉस्ट लिखी हुई है यहाँ तक पहुंचने की, वो यहाँ पे है। जैसे फोर पे पहुंचने की क्या कॉस्ट है, फोर पे पहुंचने की वन अमाउंट ऑफ कॉस्ट है, तो यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है।
अब चलो, अब हम फिर अपना अपना आगे क्यों चलाएँगे, अपना आगे क्यों चलाएँगे। तो आ, हम यहाँ अगर पहुँचते हैं, अगर फोर पे पहुँचते हैं, फोर पे पहुँच के पूछते हैं हम फोर से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, तो फोर पे तो हम कहीं जा ही नहीं सकते, फोर से कोई एज ही नहीं निकल रही, तो भाई ये हमारे काम का नहीं है। हमने यहाँ पे देख लिया हमारे हैश मैप में फोर पड़ा हुआ ही नहीं है, तो ये हमारे काम का नहीं है, इसको हटा देते हैं। तो अगर जिस नोड पे हम पहुँच गए वहाँ से एज भी तो निकलनी चाहिए ना आगे ट्रेवर्स करने के लिए, इसमें तो एज ही नहीं निकल रही, तो कोई काम का नहीं है, हमने अपनी इसमें से देख लिया, बहुत सही है। अब दूसरी निकालते हैं। अब आ गई हमारी node number two, node number two, इसको मैं थोड़ा सा आगे खिसका देता हूं। ओके, नोड नंबर टू, अगर हम नोड नंबर टू पे आ जाएं तो नोड नंबर टू तक आने के लिए मेरे को that is our source node two amount of money spend करना पड़ रहा था, और हमने एक स्टॉप ले लिया था दो में से, अब एक स्टॉप बचा हुआ है हमारे पास। अब नोड नंबर टू से हम कहां कहां जा सकते हैं, नोड नंबर टू से हम नोड नंबर थ्री पे जा सकते हैं। हमने अपने आ, इस इस आ, लिस्ट में देख लिया, या फिर इस एडजेसेंसी लिस्ट बोल देता हूं मैं इसको, है ना, एडजेसेंसी लिस्ट में देख लिया। तो मैं क्या करूंगा, मैं थ्री पे जा सकता हूं। थ्री पे कैसे जाऊंगा, टू तक तो मुझे यहां पे लग गया अमाउंट, और थ्री पे अगर मैं जाऊंगा तो आ, ये वाला टू और लेना पड़ेगा मेरे को, इस एच के थ्रू जाऊंगा तो टू, है ना। तो अब मेरे पास कितने स्टॉप्स रह जाएंगे, एक स्टॉप और ले लिया मैंने, तो मेरे पास अब जीरो स्टॉप्स रह जाएंगे, है ना। तो ये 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 मैं पहुंच गया, है ना। अभी मैंने इसका बना के डाल दिया, सॉरी, ओके, ये बना के मैंने डाल दिया, ठीक है। और तो कहीं नहीं जा सकता मैं इससे, चलो तो इसको निकाल देंगे। अब अपना पीक एलिमेंट निकालेंगे फिर से क्यू से। इससे पूछते हैं कि भाई अगर मैं तेरे पे पहुंचा, अगर मैं तेरे पे पहुंचा तो मैं तेरे से कहां कहां जा सकता हूं, मैं वन से जा सकता हूं थ्री पे, तो वन से थ्री पे जा सकता हूं मैं। ऑलरेडी मेरे को वन तक आने में जीरो से फोर अमाउंट ऑफ कॉस्ट लग गई, तो अब मैं थ्री पे जाने पे कितना लगा दूंगा, four plus five that is nine, और मैं थ्री पे पहुंच जाऊंगा और मेरे पास अब जीरो स्टॉप्स रहेंगे, है ना। एक से मैंने इसको और डिक्रीमेंट कर दिया, एक स्टॉप और ले लिया मैंने, ठीक है, बहुत सही है। तो मैं इसको भी अपनी प्रायोरिटी क्यू में डाल दूंगा, प्रायोरिटी क्यू में डाल दिया, इसका काम हो गया और कोई नोड है नहीं, है ना, बहुत सही है। अब देखो हम किसके बेस पे सॉर्ट करेंगे, ये अपने आप सॉर्ट करेगा, है ना, कंपैरेटर इंटरफेस। तो ये ये ऑफकोर्स टू नाइन से कम है तो ये थ्री आगे रहा होगा, है ना, थ्री आगे रहा होगा। अब जैसे ही हम इसको निकालेंगे ना, हम जैसे ही इसको निकालेंगे हम पता चल जाएगा कि हम जो है नोड नंबर थ्री पे आ चुके हैं इसको देख के। और जो ये कॉस्ट, सॉरी यहाँ पे फोर होना चाहिए, यहाँ पे फोर होना चाहिए। देखो मैंने कहाँ गलती करी है दिखाता हूं मैं आपको। आ, आ, यहाँ पे देखो हम टू पे थे ना, जब टू पे थे तो आ, उसके बाद यहाँ पे फोर करना था मेरे को, फोर करना था, टू ऐड करना था, तो ये गलती कर दी मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे ये फोर होना चाहिए और वहां पे उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। मैं रब करके वापस अपनी प्रायोरिटी की बना देता हूँ जैसी थी। ओके, सो कुछ ऐसी थी, तो फोर फोर था पहले, तो फोर ऑफकोर्स नाइन से ज्यादा है, फोर ऑफकोर्स नाइन से ज्यादा है, तो ये आगे रहेगा। तो जैसे ही हम इसको निकालेंगे जैसे ही हम इसको निकाल के बाहर लाएँगे, ज़ीरो रह गया, ज़ीरो को भी ले आते हैं। तो ज़ीरो मतलब जैसे इसको निकाल के लाएँगे हमें पता चल जाएगा कि हम अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच चुके हैं और जो ये कॉस्ट होगी, देखो ये मिनिमम होगी। तो मिनिमम कौन सा पाथ है वो, ये कॉस्ट है ये वाला। अगर हम ये फॉलो करें तो हमें मिनिमम कॉस्ट मिल जाएगी। तो इस तरीके से हम dijkstra algorithm ही है ये, इसको यूज करके आ, हम कर सकते हैं। बस इसमें साइड बाय साइड हमें ये देखना है, जैसे ही जीरो हो जाए तो हमें आगे नहीं चेक करना। तो बस ये dijkstra algorithm ही है, बस इसमें ये के का ध्यान और हमको रखना है। तो अब ये के इक्वल टू जीरो हो गया, तो अब हमें आगे इसके नेबर्स चेक नहीं करने, है ना, आगे इसके नेबर्स या जैसे नोट्स चेक नहीं करनी। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोड देखोगे आसानी से समझ में आ जाएगा। और कंपैरेटर इंटरफेस का हम इसमें यूज कर रहे हैं, मुझे पता है कि काफी लोगों को क्लियर नहीं है, तो उस पर मैं आज वीडियो बना के मोस्ट प्रोबेबली डाल ही दूँगा पक्का पक्का से, है ना। तो चलो कोड देख लेते हैं अब इसका आसानी से, है ना। अच्छा, कोड से पहले एक चीज और अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, इसको रब करके, इसको रब कर देता हूँ एक सेकेंड। ओके, तो सपोज करो सेम ही क्वेश्चन था, सेम ही क्वेश्चन था, इसमें ना के हमारा टू ही था, के हमारा टू ही था, पर ना ये थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता हूं मैं। सपोज करो यहां एज नहीं थी, यहां एज नहीं थी, और जैसे वैसे तो आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी मैं ऐसे ही बता देता हूं। यहां एक और नोट थी, यहां एक और नोट थी, ठीक है। अच्छा, और यहां से यहां ये नोड नंबर लेट से सिक्स थी, तो यहां से यहां आने में, या फाइव क्या देता हूं मैं, फाइव थी, तो यहां से यहां आने में मेरे को वन अमाउंट ऑफ कॉस्ट लग रही थी, वन अमाउंट ऑफ कॉस्ट लग रही थी, और यहां से आने में भी वन अमाउंट ऑफ कॉस्ट लग रही थी, ठीक है। तो क्या मैं ये वाला पाथ, क्या मैं ये वाला पाथ जो है कंसीडर करूंगा, ये वाला पाथ कंसीडर करूंगा? नहीं ना, नहीं, क्योंकि इसमें हमें देखो तीन स्टॉप्स लग रहे हैं, हम मैक्सिमम कितने स्टॉप ले सकते हैं, दो। हमें इसमें कॉस्ट कम लग रही है, इसमें two plus one plus one four cost लग रही है, और अगर यहां से आए तो हमको नाइन कॉस्ट लग रही है। तो of course this is better, but हमें ये कंस्टेंट गिवन है कि, आई मीन ये के की वैल्यू गिवन है कि मैक्सिमम टू स्टॉप्स ले रखे हैं, तो हम ये वाला स्टेप नहीं लेंगे और ये वाला ले लेंगे। तो वैसे भी कोड के अकॉर्डिंग ही है, जैसे ही वो टू हो जाएगा तो उसको इसको कंसीडर करेगा नहीं, आगे वाला पाथ ही वाला यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा, यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा, तो यही पाथ ऑटोमेटिकली आएगा। मैं जस्ट आपको बताना चाह रहा हूँ कि कैसे dijkstra algorithm से थोड़ा सा अलग है ना, जो हमने अप्रोच देखी है सेम वही फॉलो करो, वही हो रहा होगा एक्चुअली, ठीक है। अब इसका कोड देख लेते हैं। ओके गाइस, तो इसका ये रहा कोड, सिंपल सा है ना, कोड सिंपल सा। इसमें क्या है, हमको फ्लाइट्स दे रखी है टू डी एरे में, नंबर ऑफ वर्टेक्स दे रखी है, है ना, सोर्स दे रखी है, डेस्टिनेशन दे रखी है, और क्या दे रखा है हमको कि कितने मैक्सिमम स्टॉप्स आप ले सकते हो, है ना। हमने मैप बना लिया, किस टाइप का है, इंटीजर और लिस्ट की इसकी इंटीजर है, और इंटीजर क्या है, लिस्ट है, और लिस्ट किस टाइप की है, लिस्ट किस टाइप की है, अरे टाइप की। देखो क्या है ये, ये इंटीजर टाइप की की है इसकी, और ये लिस्ट, लिस्ट टाइप की वैल्यू है इसकी। और लिस्ट भी सिंपल लिस्ट नहीं कि सिंपल ऐसी एक एक लिस्ट ऐसी इंटीजर टाइप की नहीं है, लिस्ट भी एरे टाइप की है, है ना, एरे टाइप की। तो इसके अंदर भी एरे पड़ा हुआ है, एरे में बेसिकली कुछ नहीं, ये पता, ये है कि अगर यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट करा तो इसके ख़त्म कहाँ पे करा है ना, ख़त्म कहाँ पे करा है, और वहाँ पे जहाँ पे खत्म करा है उस एज की कॉस्ट क्या है, उस एज की कॉस्ट क्या है। तो ये कुछ ऐसी ऐसी हमने लिस्ट बनाई है ना। चलो तो आ, ये हम यहाँ पे बना लेंगे लिस्ट सिंपल से, अगर उसकी एज नहीं है तो नहीं है वो की वैल्यू बनाएँगे, आई मीन इनिशियलाइज करेंगे लिस्ट और उसकी एज बना देंगे और उसमें कॉस्ट डाल देंगे, ठीक है। तो इतना काम कर देंगे हम, ठीक है। ये हमने प्रायोरिटी क्यू बना ली। प्रायोरिटी क्यू किस टाइप की बनाई है, एरे टाइप की। तो हमारे अंदर हम प्रायोरिटी क्यू के अंदर ना क्या डाल रहे होंगे, अगर हमारी मिन प्रायोरिटी क्यू है, मिन प्रायोरिटी क्यू है तो इसके अंदर हम एरे डाल रहे होंगे, एरेज डाल रहे होंगे, बहुत सारे एरेज डाल रहे होंगे, है ना, तीन साइज के एरेज डाल रहे होंगे। तो इसे इसे कैसे पता चलेगा, देखो अगर सिंपल प्रायोरिटी क्यू होती उसमें तुम वन टू थ्री फोर डालते तो वो तो इन इन इंटीजर्स के बेसिस पे सॉर्ट कर देता, वन सबसे पहले रखता, फिर टू रखता, फिर थ्री रखता, फिर फोर रखता। अब तुमने डाले एरेज, तो एरेज डाले तो किस बेस पे कर सकते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है, या तो वो इसके बेस पे करेगा, या इस वैल्यू के बेस पे करेगा, या इस वैल्यू के बेस पे करेगा, या फिर इसके एड्रेस के बेसिस पे करेगा। बाय डिफॉल्ट अगर आप कंपेरेटर नहीं लगाओगे तो I guess address के बेसिस पे इसको सॉर्ट कर देगा, तो वो तो हम नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि वो उसकी कॉस्ट के बेसिस पे सॉर्ट करे, कॉस्ट के बेसिस पे सॉर्ट करे। तो कॉस्ट हम रख रहे हैं यहाँ पे। तो अभी जब हम इसकी कॉस्ट बना के यहाँ पे डालेंगे अपनी प्रायोरिटी क्यू में, तो ये वन एथ इंडेक्स पे होगी, zero one two one th index पे होगी, तो हम उसको कंपेयर कर लेंगे, जिसका वन एथ इंडेक्स कम है उसको ऊपर रखेंगे, है ना, ये कंपेरेटर इंटरफेस का। इसकी वीडियो मैं बना के डाल दूँगा आज, ठीक है। तो कंपेरेटर इंटरफेस के बेसिस पे हम सॉर्ट कर लेंगे कॉस्ट के बेसिस पे, बहुत सही है। अच्छा, फिर ये हमने अपनी प्रायोरिटी क्यू बना ली। अपनी प्रायोरिटी क्यू में हमने जो प्रायोरिटी क्यू बनाई है उसमें इनिशियली जो जीरोथ नोड होगी, आई मीन जो भी सोर्स नोड होगी वो सोर्स नोड डाल देंगे, क्योंकि हम इनिशियली सोर्स नोड पे होंगे तो कोई कॉस्ट हमें देनी नहीं पड़ेगी, और जो के की वैल्यू होगी, जो के स्टॉप्स होंगे वही यहाँ पे होंगे। तो इनिशियली तो प्रायोरिटी क्यू में ये डाल देंगे, उसके बाद अपना BFS सिंपल से लगा देंगे। हम अपना BFS लगा रहे हैं, पोल करके हमने रख लिया ये अरे इसमें से, ठीक है। तो जीरो इंडेक्स पे करंट नोड की वैल्यू पड़ी होगी, यहाँ पे करंट नोड पड़ी हुई होती है, यहाँ पे कॉस्ट पड़ी हुई होती है, और यहाँ पे स्टॉप्स कितने बच गए हैं, अब स्टॉप्स कितने बच गए हैं ना, इनिशियली तो क्या ही थे, तो यहाँ पे स्टॉप्स आ जाएँगे। अगर हम अपनी पॉप जो करी है, देखो जब हमने यहाँ पे बनाई थी वो, और जो हमने थ्री फोर ज़ीरो जो है, क्या क्या थी हमारी, थ्री फोर ज़ीरो थी और थ्री नाइन ज़ीरो थी। तो जब हमने थ्री फोर ज़ीरो वाली को निकाला था, जब हमने इसको पॉप करा था, तो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि क्या ये हमारी डेस्टिनेशन है। यस, ये हमारी डेस्टिनेशन है। तो अगर ये हमारी डेस्टिनेशन है तो हम रिटर्न कर देंगे कॉस्ट की कितनी कॉस्ट लगी है वही तुम्हारी मिनिमम है ना। यहाँ पे हम यही कर रहे हैं, अगर ये हमारी डेस्टिनेशन है तो उसको रिटर्न कर देंगे, वरना जब तक हमारे स्टॉप ज्यादा है, ग्रेटर देन जीरो है, तब तक हम एक ही चीज करते रहेंगे।
अगर वो लिस्ट में पड़ा हुआ है, हो सकता है ना, जैसे देखो ये वाला एग्जाम्पल था, ये वाले एग्जाम्पल, ये एक नोड तो है, एक वर्टेक्स तो है, क्योंकि डायरेक्टेड है तो इस पे हम आ तो सकते हैं, पर इस पे आने के बाद कहीं जा नहीं सकते, तो इससे कोई एज नहीं है, पर इस पर कोई एज है। तो अगर कोई ऐसी वर्टेक्स मिल जाए तो फिर वहां पे तो कंटिन्यू कर जाओ, वहां पे तो कंटिन्यू कर जाओ। यहाँ पे देखो कंटिन्यू कर लिया, अगर वो हमारे मैप में नहीं पड़ी हुई, इसको रब कर दूं यार, बहुत खिचड़ी बन गई। ओके, तो अगर वो तुम्हारे मैप में नहीं पड़ी हुई तो उसको तो कंटिन्यू कर जाओ, अगर वो तुम्हारे मैप में पड़ी हुई है तो उसके सारे एडजेसेंट नोड्स को तुम अपनी क्यू में डाल दो, और कॉस्ट क्या रखोगे, वहां तक आने की कॉस्ट प्लस, वहां तक आने की कॉस्ट प्लस आ, उस एज की कॉस्ट, है ना। और स्टॉप्स को क्या कर रहे हो, एक से डिक्रीमेंट कर दो। ऐसे करते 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 प्रायोरिटी क्यू बना लोगे, तो जब तुम पॉप कर रहे होगे ना आ, उस नोड पे, उस नोड को पॉप कराओगे जो तुम्हारी डेस्टिनेशन नोड होगी, तब वहां पे रिटर्न कर दो। ऐसा हो सकता है कि तुम उस नोड पे पहुंच ही ना पाओ, ऐसा हो सकता है तुम उस नोड पे पहुंच ही ना पाओ, तो अगर तुम उस नोड पे पहुंच ही नहीं सकते तो रिटर्न कर जाओ माइनस वन, ठीक है। ऐसा कौन सा केस होगा जिसमें तुम पहुंच ही नहीं पाओगे? आ, इधर देखो, इधर देखो, हो सकता है ना, हो सकता है कि तुम्हारा जो डेस्टिनेशन नोड है वो किसी दूसरे कंपोनेंट में पड़े हुए हो, दूसरे कंपोनेंट में पड़े हुए हो, है ना। यहाँ एक और कंपोनेंट पड़ा हुआ है, यहाँ पड़े हुए हैं वो डेस्टिनेशन तुम्हारी। तुम्हें लेट सपोज करो यहाँ इस कंपोनेंट को सोर्स दे रखा है, इस कंपोनेंट में, इस कंपोनेंट में तुमको तुम्हारा डेस्टिनेशन दे रखा है, तो तुम इस इससे इसमें तो आ ही नहीं सकते क्योंकि कोई डायरेक्ट एज ही नहीं है। तो यहाँ पे लेट से तुम्हें सेवन पे पहुंच, सॉरी तुमको सेवन पे पहुंचना था, ये एट नाइन है फ्रॉम जीरो, तो तुम पहुंच ही नहीं सकते ना, यहाँ पे कनेक्टेड है ही नहीं है। तो इस केस में तुमने अगर अपना वो लगा लिया होगा तो तुम्हें यहाँ पे माइनस वन रिटर्न करना है, तुम्हारी तुम्हारी प्रायोरिटी क्यू में ये मिलेगा नहीं, ठीक है। तो जैसे तुम्हारी प्रायोरिटी क्यू खाली हो जाए तुम इस वाइल लूप से बाहर आ जाओ, और अगर तुम्हें नहीं मिले तो तुम्हें नहीं मिला होगा ऑफकोर्स, अगर मिल गया होता तो तुम यहाँ रिटर्न कर देते, तो फिर अगर नहीं मिलेगा तुमको तो तुम माइनस वन रिटर्न कर जाओ, ठीक है। तो ये था इसका अप्रोच सॉल्व करने का, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, आई होप आपको अप्रोच अच्छे समझ में आ गई होगी और ये कोड भी अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much for watching.